दोस्तो सेर भले ही जंगल का राजा होता है पर जब उसका सामना धर्ती के समसे भी साल का या स्थलिय जीव हाती से होता है तो उसकी जान भी चली जाती है और इसलिए सेर अकसर इन हातियों से दूरी बनाया रखते है लेकिन इन हातियों के छोटे छोटे बच्चे अपने अक पिला सेर अकेले ही इस हाथी के बच्चे को मारने का परियास कर रहा था, इन दोनों के बीच आयसे ही काफी देर तैसंगर चलता रहा, अब ये लगने लगा था कि साइद ये हाथी का बच्चा हार माल लेगा और मारा जाएगा, पर तो अभी इस हाथी ने अचानक इस सेर को दूर फेक दिया और अपने जुंटे की तरफ भागने लगा, ये हाथी साइद बहुत ही जदा लखी था, जो इसका स्कामना अकेले सेर से हुआ वरना इसका काम भी इसी तरह तमाम हो जाता, लेकिन दोस्तों यहाँ पर आद देख सकते हैं कि जब रात के समय मोसम बहुत ही जदा खराब था और इसी मोसम के भी सेर और हाथियों का समय एक पास आ गया, पर ये सेर इन हाथियों के ताकत को भली बात ही जानते थे, इसलिए असना हंती से बैठे थे, लिकिन में सेहासी के एक बच्चा साधी सेरों की ताकत से अज जान था, और इसलिए अपने अखार और ताकत के घमर्णे में चूर हो, ये उन सेरों को परिसान कर रहा था, ये ताकत वर जरू से बार बार वार्ण कर रहते बटों नहीं रुका, तब इन सेरों ने एक सांदार प्लानिंग मनाई, और वो इस बच्चे को दीने दीरे, जुन्ट से दूर ले जाने लगे, और जब ये बच्चा अपने समूर से बहुत ही दूर निकल गया, तो करी 20 सेरों ने एक साथ मिलकर अचानर इस हाती पर हमला कर दिया, तो अब जाकर इस बच्चे को लगा कि साइज उसने बहुत बड़ी गल्ती कर दी है, और वो इधर उतर भागने लगा, पर इसका कोई भी कि तब ही एक हुखाड सेर, वहाँ पर आगे, जिसे देखो हाती का बच्चा तनिक भी नहीं घबराया, और सेर को आके दिखाने लगा, पर थोड़ी जेर में उसको ये सारा घमन चूर चूर हो गया, क्योंकि सेर ने उसको आउकात दिखा दी और बता दिया, कि बच्चे त बच्चे अपने ताकत के घमन डे में अपने जहान को खोने के लिए आ रहे थे, और सेरो कहाते मारे जा रहे थे, पर दोस्तों आपको वीडियो कैसी लेगी है, हमें कमेंट करके जरूर बताएए